हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्णिंग बेटा आज हम 10 प्लास के अंदर आप लोगों को नेच्ट लेक्टर जो स्टार्ट करते हूं उस नेच्ट लेक्टर में हमारे पास जो टोपिक है टोपिक है हमारे पास हुमन नर्वस सिस्टम ठीक है बेटा जो हमारे पास हुमन नर्वस सिस्टम हो मन नर्वस सिस्टम जब हमने यह चेप्टर श्टार्ट किया तब हमने आप लोगों को बताया था कि प्लांट और अनिमेल के केस में कंट्रोल कोडिनेशन का जो प्रोसेस होता है वो डिफरेंट वे में होता है एनिमल की केस में control coordination के लिए specific system होता है जिसको हमें एक तरीके से neuro endocrine system के नाम से बोलते हैं तो human beings में भी neuro endocrine system present होता है तो उस neuro endocrine system के अंदर सबसे पहला part हमारे पास है जो neural part है जिसको हम human nervous system के नाम से बोलते हैं उस particular system के अंदर यानि neural system के अंदर अगर हम human beings के अंदर देखें कि neural system जो present होता है उस neural system में क्या होता है वो कैसे होता है और neural system जो होता है उसके अंदर हमारे पास parts present होते हैं ही और से ह। ची प्त आप हैं कि और हवे वह जाता है ज़ासक्त फिर में पार सोगए पनल शेय पास्ट को नुन миました can एक नर्वास है और पहलब क्या है वैरी वह ओ नर्वसी शिख्टम स्का मतलब यह होता है जैसे मैं अपनी बोडि की बात करता हूं इस तरीके से मेरी संप्रेजनट धर जो throughbest η प्रेजेंट होते हैं आप साइड में अब प्रेजेंट है अब पैरी परिपरल नर्वसfendim जो है वह साइड साइड में कैसे प्रेजन क्सी रीक ए से रोल पले करता क्या काम करता है रेखेंग है बोर नघ्टॉर्वर्वर्व जो प्रजेंट है जो प्रेष्टेम कि रही काम करता है है विल्विदायस स्ट्वम ह works अधे और शेकिन्ड क्या है भी अध़िविव एस्पाइड़ कोड व्ही के दोनों पार्ट है तीक ना सब्रेंग जो अधोस को क्या बोलते हैं हमें कि अगर सैन्टिफिक ट्रॉम में उसको बोलते हैं एंसिफिलोन और शिफिलोन ऑन माय लियोन क्या बोलते हैं एक प्रिक्रि नर्वोस इस्ट्रम में क्या च्छीज ने बैटा इक तो हमारे पास क्या है बेटा वोलेंट्री वोलेंट्री पैरिफ्रल नर्वास सिस्टम दूसरा हमारे पास क्या है इसको हम क्या बहुत सकते हैं इन वोलेंट्री का बहुत्य है एक सिस्टम वोलेंट्री का क्या मतलब करती है और ऐसा क्या सिस्टम उसको इसको बेगा करने काम निीं करता है लेकिंटेनिट व और जो वह पास मतलब नर्वस सिस्टम से सिट्रम पार्ट इस तरीके से हुमन नर्वस सिस्टम जो है बैटा उस हुमन नर्वस सिस्टम के अंदर दो पार्ट है अब हम एक एक पार्ट को बताएंगे सबसे पहले हमारे पास के है बैटा जोता है कइसे सेंट्रल नर्वस सिस्टम इस सेंट्रल नर्वस सिट्रम में ब्रैन और wspinal कोड़ेंगे में ठीक है है तो हमारे पास के हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम है इसकी बात कर रहे हैं सी एनस की बात कर रहे हैं सबसे पहले हमारे पास पार्ट है अब ब्रेन जो पार्ट है पन कर रहे है और यह सइन्टिफेलोण यह साल्टिफिक्ट फिंग है एम सबस्क्रेट लोगर्डिया थी है पर्शंचु मर्कानी बरें ऐस वाला उस्की बात रुक्ति हो दकल भी मारे वे इस इदा घॉपर करता उसकोँ करता उसको असे taken पलते हैं और सब्सक्रों मुण ना है जो हमारे है ऐसे बाइट त्रेट टिलाएं को जबाइट अगर त्री फार्स थीकते पार्स पॉल सकते हैं वे थे से क्रेंड्र पार्ट हमारे पॉलती हमारे पास है ुक्त भिवाइड है मिफ्रेंट ऐसे हिसेजिए कैसे हमारे पास ये तो ने क् this दो अब यह जो ब्रेंट के पार्ट से अगें डिफ्रेंट पार्ट्स वह कौन-कौन से बाट है इसके तीन पार्ट से देखिए नमबर वन पार्ट है हमारे पास है है कि बाट ऑल्फ फेटरी है अई लॉग सबसे पहला गया है छो पास है उसको बोल Mov के हैं चाहिब्स्रा押 ये बरल ये सपैर को तीह two है चैचर्परम है कि अनि का बहुकी मेंग शबस क्मीचन ये सबदाब हेडा न ये कि Muslim न महींदा कि थीक है उसको क्या बोल सकते हैं नाइन से बलोन बोल सकते हैं सेकेंड या इनिमेड ब्रेफ लिए इन्टू पार्ट से से खेडकर ने पैटा इसमें से खेड़े उसको डिवायद के दा सकते हैं से प्रम अजल्बार ऐसे ऑडि पार्ने यह को पोरा है काडू जी मिया इकाने बेटा पर पर उजी मिया ठीक है वाटू जैमी जैमी ना जैमी ना ठीक है पेटा उसके बाद ही इन ब्रेइन आलसो डिवाइड इन तू त्री पार्ट यह पार्ट इसकाल दा पॉंसी बेरोली से लिए बैलम्स एंड मेडूला अब लों सकते हैं कौनकौन से हैं पॉंसी टीक है ना अब है टीक है इस तरीके से तेव्क पार्ट है पेटा सारील हिए जैक है ना हम यह त्रीन काट्ट और परेजेंट होते ह हैं वाटा यहां पर देख्राइब करते हैं तो उस प्रोपर एक्स्वराइब करता हूं और उस डाइग्राम के आप संभागे कोशिश करें कि मैं कि इस बात कर नहीं यह बेटा है यह बेटा हुमन ब्रेन है बैटा है इस तरीके से यह ब्रेट है बैटा है एक जो हमने हैं और यह ब्रेंदर यहां इस पाल्टिकुलर रिजन के अंदर यहां पर में पार्ट्स प्रेजेंट है इस तरीके से मैंने एक रफली सा डाइग्राम बनाएं इस तरीके से आप इसको देखिए मैं आपको इसके बारे बताता हूं कि इसमें पार्ट्स में क्या क्या है है आज दो के इसके पार्ट्स में क्या क्या प्रेजन सबसे कहला है हमने बात किसी की विटा शबसे कहले हमने बात की एक फॉर ब्रेंट । इस दिवाइट इंटू त्री में पार्ट्स आप हुमन ब्रेंट जो है भी एक बाहरत बड़ा इसा ब्लब 80 ये वह पर्चब क्ट यहां से लेकर यहां तक है हमारे पास में इसको आपको बताया मतलब सबसे बड़ा जो पार्ट होता है जैसे मैंने आप लोगों को बताया यह जो पार्ट से इसको बोलते हैं इस पार्टिक्लर रिजन के इंदर देखें जो भी हमारी अक्टिविटी होती है रिडिंग की हैं हंगर की है थर्स की है बेटा लिजनी की लर्निंग की ठीक है कोई भी वर्क परफॉर्म करने की या मेमरी की बात करते हैं तो वो सब रिजन हमारे पास किसमें प्रेजेंट होते हैं बेटा मेमरी की बात करते हैं हंगर है थर्ष डिजर है सब रिजन इस हमिस के बाद हमारे पास नेक्स पार्ट कौन सांबेटा दूजरा पारट हम यह पर देखेंजिज वरिजन फेक्ट्री लोग अब कि यह all factory logs जो present होती है इसका क्या काम होता है normally हम इसको यह कह सकते हैं this is responsible for the smell किसके लिए है to test the smell smell को test करने के लिए यह region present होता है all factory log अब इसे all factory log को अगर हमें एक तरीके से देखे बेटा इसमें कौन-कौन सा पार्ट है तो all factory log जो होती है उसको दो present होते हैं हम इसको बना सकते हैं तो यह तो है बेटा ओल factory और यह क्या हमारे पास है और इसका में फंक्शन क्या है बेटा इसका function है कि यह help बरता है to test the smell smell को test करने में मदद करता है ना उसके पाद third part की बात करते हैं third part कौन सा पेटा डाई इसी फ्रेजन का यह जो रिजर प्रेजन यह जो रिजर प्रेजन है इसंप्र फ्रेंट्ट की बात करें जिसका बहुत ज्यादा important role है तो कू Caput han की इमपोरेंज होती है चीजो कि आप सब और यह जो प्रेजन्ट आपको दीख रही है चोटी सी स्टर्चर इसको हम क्या बोलते हैं विचूट्री वोडी के नाम से बोलते हैं हैं धाइश हमारे पास क्या है इसsuch्रों यसिटीर देखते हैं यह आपर तो यह घुनाराय pezyलियमक्षाइर यह है आप गएप nota होता है यह तो इस ते ओर पर अब यह जो जीज़न है मोस्ट इंपोर्टेंट रीजन है बेटा हाइपोधलमस है आप एपीधलमस रीजन भी प्रेजेंट है एपी मतलब उपर थेलमस रीजन के उपर वाड़ा तो पार्ट होता है इस रीजन का स्पेशल रोल में आप लोगों को बता रहा हूं कि उपड़ा थेलमस और फिचुट्री ग्लैंड पिचुट्री ग्लैंड इस ग्लैंड इस प्रेक्ट शाल नहीं अब करते हैं इस तो यह सब हॉर्मोन्स यह सब स्ट्रेंशन जो है वो बोड़ी को रेगुलेट करने में अब करते हैं तो यह था बैटा हमारे आपास कहता हूं मिडवरेंट आप एस इस करते हैं तो it consists of the two parts इस एड़ा प्रेजेट होते हैं यह प्रेजेंट के अंदर प्रेजेंट होते हैं यह नहीं रहें रहेंट रिक्षा क्या होता है ईड़ता किन्दर होती हुइं राधा शयह घ्याय पैटा जो स्पेशल स्रक्टर में करते हैं उसंब यहां पर स्पेशल बन जाते हैं और उसको रिलीज करते हैं कहां पर लेके जाते हैं नीचे स्पैंडल कोड की तरफ लेके जाते हैं तो यह हमारे पास वेंट्रीकल्स है जो ब्रेंड के अंदर एक तरीके से प्रेसर मेंट्रेंट करने में हल्प करते हैं नावदा यहां पर हमारे पास वेंट्रीजन प्रेजेंट है वह कौन-कौन सा है मैटा सेरीब्रल पेटेंशल और कॉर्पोरा क्वाड्योजेमिया यह बहुत पार्ट जो होते हैं देखिए अ इस तरीके से आप इसको जाल से देखें बैटनीचे से मैंने अपने आउंगोड के को किस तरीके से आच कर दिया है कि मेरा बुठा इधर का पोर्शन इदर गया हुआ है ड़्योजेंट कर दिद्वार्ट इस पार्ट को गंट्रोल करता तो ऐसे में बोट पार्ट जो प्रिजेंट होते हैं उन दोनों में क्या-क्या सेपरेक्टरी रेगुलिशन हैं ऐसी सिट्रेशन में एक गुजरे के वीज़ में कॉडिनेशन मिंटेन करने के लिए और पॉरा कलोसम जो रिजन की मैं बात कर रहूं में शलाओ मशकन चीन ओर द्रिटा्यां मैं प्रिजेंट होता है कि में पास के हैं ब्रेंड का हिंड ब्रेंड पार्ट बेटा और वह तीन पार्ट कौन-कौन से हमारे पास ही उन तीन पार्ट में कौन-कौन से बार्ट पास बोल सकते हैं वह सब्सक्राइब को बताता हूं कि मैं इसको साफ कर देता हूं यहां से है अग्यां आयुक्त का वे सिखना तो फोर भी आप अब क्लते हैं इंड इंड ब्रेंड जो है उसमें तीने पार्ट के वाट अब इस तो में जोगाऊ विद्फिधा विड़ान आप इस पर ना समझे कि अ item जमर्मर जो रीधित नंट यहां है यह बात क्या है यह पार्ड खरोला कॉयर ये हमारे पास क्या है ये पहरत कर इस पार्ड व्म तो त्व ग्रॉड संप razor लाइड के अमारे पास कोंक्त है currently यह सुरूरू messenger आगे रिंदि अब इन पर का क्या रोल होता है देखिए ये थीनों पाट्स पोधा इंप्रेंची रखते हैं तो बताता हम कैसे इंपोर्टेंची रखते हैं पिए लिपा सब्सक्राइब आपकेर को मैं बीएर से इन्यों टैक्सिक और ऑफिपरेटरी लिए और सिस्टम घ्राइब तरहाएं मतलब तरहा है वह किसके पास उसका सेंटन किसके पास होता है कौण सवेरोल इस प्रेजेट होता है उससिट्रम के दूह ही वह रेस्पिरेशन का दो सिश्टम होता है मतलब जिसके कैस में इन हेलेशन और एकसेलेशन का प्रोसेस होता है तक totally होता है इन हानों और एकसेलेशन जाती है वे चनलब और हम इस तरीके का जो किस तुक सेंट्र होता है जो करता है तिलबी रिष्ट Island इसको कि दूट्ट हो जसको और भी पुश्ट ऊटें को मैसे आपे इंदम गालवी पार्टंप ने दिखाई देता है अभी जो सर्ट में की रोल होता है सैरी बैलम रिजन is the most important reason in the human brain क्यों बिकार इस हेल्ट इंटू न बैलेंस एक्विलिविरियम एड और ने संग यह तीन काम करता है क्या करता है बैटा एक्विलिविरियम तक एक्विलिव पिल्यम और इसके साथ साथ क्विल स्कूद्ध करता है भी उसके भी नियुक्ति पार्ट करने का काम करता है एक्विलिव मेंटेंड करने का काम Medulla oblongata जो रिजन होता है बेटा, it is also a center for the respiration. Medulla oblongata जो रिजन होता है, it is also the center for the medulla, sorry, center for the respiration, but also control the heart beat. ये जो रिजन होता है medulla oblongata बेटा, ये medulla oblongata, ये क्या करता है? मैं control, control, the respiration, respiration and, respiration को गन्तुर्व करता है, and also the heart beat. ये हो क्या करता है, बेटा, heart beat को घंतुर्व करता है, respiration को control करता है, साथ हमें क्या करता है, heart beat को भी control करता है, तो इस तरीके से अगर हमें human nervous system की बात करते हैं, तो बेटा, human nervous system के अंदर दो main parts मैंने आप लोगों को बताई है और वो दो main parts कौन कौन से हैं बेटा एक तो मैंने आपको पताया brain दूसरा हमारे पास कहा है spinal cord, तो brain के different parts हैं हमारे पास, इन different parts का important role होता है बेटा ये तो different parts है, हमारे पास ही इनका different role होता है और ये तो role है आपको as a jump point of view आपको इनके सभी parts का role पता होना तो ये बेटा अगर मैं यहाँ पर question लिखता हूँ कि इसमें importance क्या किस तरीके का question बनता तो question हमारे पास सर्फ यही बनता है गिव दा डिफरेंट, गिव दा role of different part of brain अलगी ये तो इन में से बहुत ज्यादा question से function के base को पर importance이 के base को पर ही पूछ ζाते है ठीक है आप से पूछ लिया कि which part of the brain help in to maintain the balance equilibrium and coordination तो brain का हिंड brain part जो होता है वो brain maintain करने में help करता है किस चीज़ को maintain करने में help करता है control coordination को maintain करने में help करता है और उस में भी main part कौन से है बेटा है cerebellum this cerebellum is also called the small brain ठीक न इस cerebellum को हम की जोर नाम से भी जान सकते है बेटा it is also called the small brain आपको ने देखा होगा ना कभी किसी को यहां पर हीट क्या जाता है तो वो नॉस्या सो करता है वह सो जाता है इसका मतलब क्या होता है this particular reason is help into to maintain the coordination और means equilibrium balance अब इसके लिए में और एक्जम्बल देता है जो आप cycle riding करते हैं दिवार हाइट वेस्ट दिवार जो क्यों करते हैं चलते हैं जब नीचे देखते हैं तो चकर आते पाड़ी पर तो वह सब करता है वो यही रीजन है यही कंट्रोल करता है इस तरीके की situation जो होती हमारे साथ ही उनको यही पार्ट कंट्रोल करता है उसके बाद next region जो हमारे पास present है next part is the spinal cord यहां से एक special special is particular region के अंदर से यहां देखिए इस particular region के अंदर अगर हम बात करते हैं तो जहां से चली जाते हैं इसमें पूरे इसमें फैली होते हैं actually क्या होता है कि यह spinal cord है यह क्या पार्ट प्रेजेंट है बेटा that is called the spinal cord इसी रीजन को हम्मारियों बोलते हैं spinal cord बोलते हैं और यह central nervous system का ही पार्ड होती है तो अपर पार्ड जिसको में बोलते हैं लोवर पार्ड जो ओता है बैटा उसको हम spinal cord के नाम से बोलते हैं इस spinal cord के अंदर different peripheral nervous system जो होती है और इस सब्सक्राइब करते हैं और यहां से नरव रिलीज भी होती है और जो यह नरव में दिखा रहा हूं सब्सक्राइब करें डाइब करें है और वह रखोड़ है जो अब परीफ्र में है नर्व सिश्टम तो आपको नर्व सिस्टम जो है पार्ट को परिफ्र नर्व सिस्टम को हमने कि ने बता है दो पार्ट में कर दिया है पटा और व OR ऑ दो से हैं जिसमें मैंने यह मेरे हाथ में मारकर है इसको मैंने किया है इसको होल्ड करने का signal मेरे पास brain से ही आया है मतलब मेरे central nervous system से आया है और इसको release करने का काम भी मेरे central nervous system से ही आएगा तो बेटा इसके लिए signal जाना और वापिस आ जाना ठीक यह सब work कौन करता है peripheral nervous system करता है और कौन सा reason उसका voluntary reason करता है जबकि अगर मैं दूसरी बात करता हूँ तो इससे पहले हमने reflex action की बात की दी बेटा तो reflex action के case में आपने देखा था quick action होता है quick mode होता है तो ऐसी situations में हमारी body के अंदर वो भी एक तरीके से nervous control ही था उसके साथ साथ हमारी body के तो internal parts present होते हैं बेटा उस internal parts है वही उसको perform करता है human body के अंदर cranials नरव present होती है spinal और cranial नरव present होती है human body में जो cranial और spinal नरव होती है देखे cranial नरव जो होती है जो brain से directly control मतलब ऐसे body के organs होते हैं जो brain से directly control के जाते हैं जैसे विजुलाइजसनी की बात करते हैं जो सब पार्ट्स होते हैं डरेक्टली हम कहां से कंट्रोल करते हैं प्रेजेट होती है इसके लावा सब्सक्राइब करती है जैसे डाइजेशन ऑफूड यानि स्टमक का वरकिंग जो है उसको कौन करना है उसको इस्पाइनल कोर करती है इसके स्टम अब आज के लक्तर में को बताया वह हुमन्र नर्वस स्टम है इससे ते ब्यकारडिड important question यह है हमारे पास बैटा कि human nervous system के जितने भी parts है उन different parts के क्या function है तो आप अपनी notebook में को लिखें यह हमारे लिए homework भी है और बैटा यह जो portion है हमारी normal general science जिसको बोलते हैं उसकी जीके के लिए बहु जाता important है तो बैटा आज के lecture में इतना ही मिलते हैं next lecture में तब तक लिए thank you by having a nice day